आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी में बैठकों का दौर जारी है। राजधानी देहरादून में हुई बीजेपी की महत्वपूर्ण बैठक में पार्टी के कई वरिष्ठ नेता मौजूद रहे। पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और सांसद लक्ष्मीकांत वाजपेयी की मौजूदगी में हुई इस बैठक में कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। बैठक में तय किया गया है कि बी श्रेणी की लोकसभा सीटों को ए श्रेणी की सीटों में लाना है। प्रदेश की हर एक लोकसभा सीट को पाँच लाख के बड़े अंतर से जितवाना है। इसके अलावा पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने संगठन और सरकार के कामों की समीक्षा भी की। प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने अब तक संगठन के द्वारा किए गए कामों की जानकारी दी तो मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सरकार द्वारा किए जा रहे कामों को लक्ष्मीकांत वाजपेयी के सामने रखा है। वहीं प्रदेश प्रभारी दुष्यंत गौतम ने कहा कि बैठक में संगठनात्मक समीक्षा के साथ चुनावी रणनीति पर भी चर्चा की गई है। उन्होंने कहा कि बैठक में प्रदेश की पांचों लोकसभा सीटों को पांच लाख से अधिक वोटों से जीतने के लक्ष्य तय किए गए हैं और जिसके लिए बी श्रेणी की सीटों को ए श्रेणी में बदलने के लिए योजना बनाई गई है।